PIB जहां से आपके प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों में ही काफ़ी सारे क्वेश्चंस आते हैं, चाहे गवर्नमेंट स्कीम्स हो, सरकार के नए नए इनिशिएटिव्स हों, अलग अलग मिनिस्ट्रीज और डिपार्टमेंट्स के जितने भी दिन भर के काम होते हैं या इनिशिएटिव्स होते हैं वो PIB में कवर्ड होते हैं मिनिस्ट्री वाइज। और हमारा एक बहुत ही ऑथेंटिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट सोर्स है current affairs कवर करने के लिए। आज PIB के रिगार्डिंग जितने भी आपके डाउट्स हैं कि कैसे PIB हमें पढ़ना है, नोट्स बनाने हैं क्या नहीं, कहाँ से पढ़ना है और सबसे बड़ा सवाल क्यों पढ़ना है। I think क्यों मैंने क्लियर कर दिया है कि बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। गवर्नमेंट स्कीम ही आपका एक काफ़ी इंपॉर्टेंट पिलर है जहां पर 20 to 30% government schemes आपके प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू में पूछी जाती हैं। थोड़ा वैरी कर सकता है depending on the exam you are giving, but I am pretty sure कि कोई भी रेगुलेटरी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं आप PIB नहीं इग्नोर कर सकते हैं। अगर किया तो सिलेक्शन होना, होना 100% मुश्किल है। तो आज के सेशन में हम यही सारे डाउट्स जो हैं क्लियर करने वाले हैं। बट उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। ऑल्सो अगर आपने Adda247 का ऐप नहीं डाउनलोड किया है वो भी कर लीजिएगा, क्योंकि वहाँ से आपको जितने भी हमारे लेक्चर्स होते हैं वो तो अवेलेबल कराए ही जाते हैं, उसके साथ साथ बहुत सारे क्विजेस के फॉर्म में हम क्वेश्चंस भी डालते हैं, डेली 10 क्वेश्चंस वहाँ पर डाले जाते हैं, वो भी आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। I will be also taking your doubts, एक तरीके का एक लाइव चैट शो जैसा हम रखेंगे आज के सेशन को, ताकि मैं आपके सारे डाउट्स भी आज ही की क्लास में क्लियर कर दूं। तो एक बार जल्दी से सेशन को ज्वाइन कर लीजिए और मुझे बता दीजिए if I am clearly audible and visible. हाँ जी, एम आई, सब आवाज़ आ रही है आपको, दिखाई दे रहा है, सुनाई दे रहा है सब कुछ, is everything good? Okay, जहाँ जहाँ आप वीडियो शेयर कर सकते हैं, आपको लगता है कि जिन लोगों को PIB की या करंट अफेयर की बहुत ज़्यादा समस्या है और ये साइट पढ़ने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आती है, आप उनको भी ये जो सेशन है वो शेयर कर सकते हैं। ओके, चलिए जी। ऑल्सो हमारा फाइनेंशियल ईयर भी ख़त्म होने वाला है, इसका मतलब ये है कि हमारा जो हमारे जितने भी एग्जाम्स हैं वो थोड़े और पास आने वाले हैं, तो तैयारी थोड़ा सा ज़ोरों शोरों से करनी पड़ेगी, थोड़ा और डेडिकेटेडली हमें अपनी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। Okay, let's begin, let us begin, शुरू करते हैं। PIB पढ़ने के लिए सबसे बेस्ट सोर्स है PIB साइट इटसेल्फ, तो हम वहीं से जो है पढ़ने वाले हैं। आज मैं लाइव साइट आपको खोलकर दिखाने वाली हूँ, हर एक चीज़, छोटी छोटी चीज़ मैं आपको बताने वाली हूँ। आपको क्या करना है, सबसे पहले सिंपली आपको गूगल पे जाना है, ठीक है। यहाँ पर जाकर आपको PIB टाइप करना है, PIB, ठीक है। PIB आप टाइप करेंगे, पहला ही आपका जो एक जो यहाँ पर होम पेज पर प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो आएगा, उस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद <clears throat> यहाँ पर आपको बहुत सारी चीज़ें दिखेंगी। आप ये सोच रहे होंगे मैम पढ़ना क्या है, आपको प्रेस रिलीजेस पर क्लिक करना है, ऑल रिलीजेस पर क्लिक करना है और यहाँ पर ऑल रिलीजेस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर आ जाएगा हमारा जितने भी current affairs हैं। सो, सबसे पहले आता है मिनिस्ट्री। आप यहाँ से मिनिस्ट्री सेलेक्ट कर सकते हैं। इनकेस अगर आपको किसी स्पेसिफिक मिनिस्ट्री के बारे में पढ़ना हो आप यहाँ पर मिनिस्ट्री सेलेक्ट कर सकते हैं, बट I don't think वो आप कीजिएगा आपको, क्योंकि हमारे लिए ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सारी मिनिस्ट्री इंपॉर्टेंट है, तो मैं सारी न्यूज़ पढ़ूंगी, मैं मिनिस्ट्री सेलेक्ट नहीं करूंगी। यहाँ पर डेट भी आ जाती है, जैसे आज तीस तारीख है तो डेट ऑटोमेटिकली आ रही है, बट अगर आपको मान लो अट्ठाईस तारीख के न्यूज़, अट्ठाईस तारीख की न्यूज़ पढ़नी है, अट्ठाईस तारीख की चीज़ें पढ़नी है, तो आप अट्ठाईस यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, मंथ भी आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। हो सकता है कि मार्च में आप फेब का कंटेंट पढ़ना चाहते हैं, आपको पता नहीं था पीआईबी के बारे में, अब आपको पता चला बहुत इंपॉर्टेंट साइट है, तो आप जनवरी से पढ़ना चाहते हैं। वैसे मैं आपको बता दूं, अगर आप किसी भी Regulatory Bodies एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हैं तो जनवरी 2024 से आपको ये साइट अच्छे से कवर करनी है। आप इसको खुद भी कर सकते हैं, सेल्फ स्टडी भी कर सकते हैं, और लास्ट में मैं एक ऐसा सोर्स भी बताऊंगी जहां पर पीआईबी के नोट्स भी आपको मिलते हैं। बट अगर आप खुद करना चाहें आप खुद भी कर सकते हैं, उसमें कोई इशू नहीं है। थोड़ा टाइम टेकिंग ज़रूर होगा क्योंकि एक एक न्यूज़ आपको पढ़नी पड़ेगी, उनके नोट्स बनाने पड़ेंगे, बट अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं and if you have time तो आप वो भी कर सकते हैं। ठीक है, सो आप यहाँ से मंथ और ईयर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। आज मैं आज की ही डेट सेलेक्ट कर लेती हूँ और हम जो है थर्टीएथ पर आ जाते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आज आ, काफ़ी कम न्यूज़ यहाँ पर अवेलेबल है। एक तो सबसे पहले जितनी भी न्यूज़ होती हैं उसमें से 40 टू 50% न्यूज़ ही इंपॉर्टेंट होती हैं, सारी न्यूज़ इंपॉर्टेंट नहीं होती। ये हमें कैसे पता चलेगा? ये मुझे मेरे सिलेबस से पता चलेगा, मेरे पीवाईक्यू से पता चलेगा। ठीक है, वहाँ पर जो चीज़ें होंगी, वहाँ पर जो चीज़ें या तो पिछले सालों में पूछी होंगी या फिर जो टॉपिक्स मेंशन्ड होंगे। ऑल्सो एक और चीज़ हमेशा करंट अफेयर में याद रखनी होती है, आजकल क्या हो रहा है कि सिलेबस से एक्स्ट्रा भी चीज़ें पूछने लग गया है एग्जामिनर। वो कहाँ से पूछता है? वो वो वाले टॉपिक्स होते हैं जो या तो बहुत ज़्यादा current affairs में हो, यानी कोई नेशनल मुद्दा बन चुका है, नेशनली कोई चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो चुकी है, वही टॉपिक पूछे जाते हैं। कोई भी रैंडम टॉपिक कभी भी एग्जामिनर नहीं पूछता। हमें लगता है कि ये आउट ऑफ द सिलेबस है, बट अगर हम देखें तो नेशनली वो मुद्दा इतनी बार रहा है। बेशक पॉलिटी जो है आपका एक टॉपिक नहीं है या सब्जेक्ट नहीं है, बट पॉलिटी के हमेशा दो तीन सवाल पूछे जाते हैं। उसका रीज़न यही है कि पॉलिटी का कुछ ना कुछ जो है एक नेशनल इशू बना रहता है, तो वो भी हमें समझना है। सो, समझ आ गया आपको कि हमें सिलेबस और नेशनली इंपॉर्टेंट चीज़ें, अगर वो सिलेबस के बाहर भी हैं बट नेशनल मुद्दा बना हुआ है, नेशनली इंपॉर्टेंट है, तो वो हमें पढ़नी है। यही दो हमारे बैक ऑफ द माइंड होने चाहिए while we are initiating anything. हम चाहे न्यूज़पेपर पढ़ रहे हैं, चाहे हम पीआईबी पढ़ रहे हैं, चाहे हम आरबीआई की साइट पे देख रहे हैं, चाहे हम कोई भी नई साइट एक्सप्लोर कर रहे हैं, हमें ये दो चीज़ें हमारे दिमाग में होनी चाहिए, राइट right? और जैसा मैं एक बार फिर से बताना चाहती हूँ, ये एक लाइव चैट शो है आज का, राइट। सो अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं आप मुझे तुरंत यहाँ पर टाइप कर सकते हैं लाइव कमेंट सेक्शन में। I will be replying each and every doubt of yours. मैं हर एक क्वेश्चन का जवाब देने वाली हूँ, तो एक थोड़ी सी बातचीत भी कर ली जाए आज डेफिनेटली। आप मुझे बता दीजिए कोई भी आपके डाउट्स हैं आप प्लीज़ लिख दीजिए, मैं आप सभी के डाउट्स आज केटर करने वाली हूँ। चलिए, सो, सबसे पहले प्रेसिडेंशियल सेक्रेटेरिएट, उसके बाद मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर। अच्छा, प्रेसिडेंशियल प्रेसिडेंट सेक्रेटेरिएट में president of India presents Bharat Ratna. अब अवार्ड्स एंड रिकग्निशन हमें पता है हमारे current affairs का काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, तो भारत रत्न किसको दिया गया है, कैसे दिया गया है, ये सारी चीज़ें हमें एक बार डेफिनेटली देखनी है, राइट। प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया यहाँ पर जो है उन्होंने प्रेजेंट किया है, कहाँ कहाँ पर ये सेरेमनी हुई है और किन किन को ये अवार्ड दिया गया है। सिंपल आपको ये देखना है, उसके अलावा कुछ नहीं पढ़ना है। अवार्ड्स एंड रिकग्निशन में से सिंपल फैक्चुअल सवाल आते हैं कि जी ये अवार्ड है, बता दीजिए किसको दिया गया है, या इस इंसान को रिसेंटली कोई अवार्ड दिया गया है, अवार्ड का नाम पूछ लेंगे या इंसान का नाम पूछ लेंगे, इसके अलावा कोई भी सवाल नहीं आता है, ठीक है। सो इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किन किन को यहाँ पर हमारा जो है ये दिया गया है भारत रत्न, यहाँ पर बात करी गई है। आप एक बार स्क्रॉल करके पिक्चर्स के थ्रू भी ज़रूर देखा कीजिए, क्योंकि जितना आप विजुअलाइज करेंगे चीज़ों को, देखकर पढ़ेंगे, उतना ही ज़्यादा बेटर आपको याद रहेगा। सेकेंड क्वेश्चन यहाँ से आता है कि इसके नोट्स बनाने हैं या नहीं। अब देखिए, अगर आप कोई भी मंथली मैगजीन नहीं फॉलो करते हैं, कोई भी पेड क्लास में एनरोल नहीं है, तो तो आपको नोट्स बनाने पड़ेंगे, वरना फिर आप पीआईबी की साइट को बार बार थोड़े ना विजिट करोगे रिवाइज करने के लिए। तो आप नोट्स बनाइएगा। उसके नोट्स बनाने का उसका क्या तरीका है, आपको एक टेबल बना लेनी है। Let me just show it to you. आपको एक सिंपल सा टेबल बना लेना है, ठीक है। सिंपल सा टेबल आप बनाएंगे, यहाँ पर जो है अवार्ड्स लिखेंगे और यहाँ पर नेम लिखेंगे, राइट। तो यहाँ पर अवार्ड का नाम आ जाएगा और यहाँ पर पर्सन का नेम आ जाएगा, राइट। इस तरीके से आप लिख सकते हैं, जो भी है यहाँ पर इस तरीके से आप एक टेबल बना के लिख सकते हैं। उसके अलावा आपको कुछ नहीं लिखना। ये सेम नोट्स आप स्टिकी नोट्स में भी बना सकते हैं, छोटा छोटा लिख के, ताकि आपका रिविजन अच्छे से हो जाए, ठीक है। पहली न्यूज़ कवर हो गई, हमें पता कैसे चला इंपॉर्टेंट है या नहीं, क्योंकि सिलेबस में क्लियरली मेंशन है हमारे। कमिंग बैक, वापस आते हैं, दूसरी न्यूज़ देखते हैं, ministry of agriculture and farmer welfare की। Closing ceremony at International Years of Millet 2023 took place in FAO, Food and Agriculture Organization headquarters, which is in Rome, Italy, uh, in a hybrid setup. हमें 100% देखना है क्योंकि एक तो एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, दूसरा इंटरनेशनल ईयर ऑफ मिलेट से यहाँ पर रिलेटेड है। 2023 हमारा international year of millet celebrate किया गया था और इसी के लिए हमने बहुत सारी चीज़ें जो हैं करी भी हैं। इसी उसी की क्लोजिंग सेरेमनी है। यहाँ से मुझे क्या देखना है, मैं एक बार बस इसको रीड कर लूंगी कि अगर कुछ इंपॉर्टेंट यहाँ पर हो सकता है अनाउंस हुआ हो। वैसे तो क्लोजिंग सेरेमनी में अनाउंसमेंट नहीं होती है, क्लोजिंग सेरेमनी में बस चीज़ें खत्म होती हैं, ठीक है। जब हमारी ओपनिंग सेरेमनी होती है या फिर ड्यूरिंग द प्रोसेस बहुत सारी चीज़ें हम अनाउंस करते हैं, बट स्टिल मैं इसको पढ़ूंगी क्योंकि मेरे को पता है international year of international year of millet जो है वो इंपॉर्टेंट है। एफएओ के बारे में भी मैं पढ़ूंगी। आपको क्या करना है, थोड़ा एक्स्ट्रा काम यहाँ पर करना पड़ेगा। यहाँ पर एफएओ के बारे में नहीं दिया हुआ, अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं तो थोड़ा एक्स्ट्रा काम आपको यहाँ पर करना पड़ेगा, ठीक है। Let me सी, हाँ जी, एफएओ के बारे में यहाँ पर नहीं दिया हुआ।
आपको जाना है Google again food and agriculture organisation Wikipedia, ठीक है, ये आपको यहाँ पर डालना है। और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन पहला रिजल्ट जो यहाँ पर आएगा, हमेशा विकीपीडिया आपको पूरा नहीं पढ़ना होता, पूरा पढ़ने लगेंगे तो फिर आप बस विकीपीडिया पेज ही पढ़ते रह जाएंगे, बहुत इन डेप्थ होता है, उतनी हमें ज़रूरत नहीं होती है। हमें सिर्फ फर्स्ट पैराग्राफ पढ़ना होता है और साइड में ये एक जो टेबल जैसा दिया होता है, एक बॉक्स दिया होता है, ये भी काफ़ी हेल्पफुल होता है क्योंकि सारी चीज़ें यहाँ पर जो एटलीस्ट फैक्चुअल चीज़ें हैं वो यहाँ पर मेंशन होती हैं। जैसे एफ ए ओ कब बना था, फॉर्मेशन आप देख सकते हैं कब, कहाँ पर बना था, कनाडा में बना था। ये यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है और इट, इसीलिए it becomes all the more important क्योंकि ये यूनाइटेड नेशन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है। नेक्स्ट हंड्रेड परसेंट एक्टिव है अभी, मतलब खत्म नहीं हुई है, ठीक है। हेडक्वार्टर्स रोम पेरिस, माफ़ कीजिएगा, I am really sorry, Rome Italy में है, राइट। सो uh, इसका parent organisation United Nation Economic and Social Council है, ठीक है। और यहाँ पर एक और चीज़, जब भी आप कोई भी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में पढ़ते हैं उसका फंक्शनिंग, उसकी फंक्शनिंग आपको हंड्रेड परसेंट पढ़नी है कि एफ ए ओ करता क्या है। उससे ज़्यादा आपको कोई भी डिटेल विकीपीडिया के पेज से नहीं लेनी है क्योंकि बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दी होती है विकीपीडिया पे, तो हमें सारी चीज़ें पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। तो मैंने क्या किया, मैंने मेरा करंट एस्पेक्ट भी क्लियर कर लिया और एफ ए ओ के बारे में as a F A O as a body क्या करता है, एफ ए ओ का स्टैटिक पोर्शन क्या हो सकता है, वो भी मैंने वहाँ से कवर कर लिया है। सो, मेरा एक you know एक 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 कॉम्प्रिहेंसिव कॉम्प्रिहेंसिवली मेरा एक टॉपिक प्रिपेयर हो गया है। This you have to do जब आप खुद से प्रेपरेशन कर रहे हैं। अदरवाइज अगर आपने कहीं पर एनरोल किया हुआ है, लेट्स से फॉर एग्जांपल अगर आपने मेरे कोर्स में द बिगर पिक्चर प्लस में एनरोल किया हुआ है या बैंक महापैक प्लस है, तो मैं वहाँ पर आपको खुद ही नोट्स बना के देती हूँ। तो उस केस में आपको ना तो न्यूज़ फिल्टर आउट करने की ज़रूरत है, ना आपको एक्स्ट्रा रिसर्च करने की ज़रूरत है, आपको सिर्फ वो मंथली मैगजीन पर रिलाई करके सिर्फ उसको पढ़ने की ज़रूरत है, अदरवाइज नथिंग, ठीक है। चलिए कमिंग बैक, वापस आते हैं, कुछ और न्यूज़ देख लेते हैं। नेक्स्ट है मिनिस्ट्री ऑफ पावर। न्यूज़ कहता है National Power Training Institute and PTC India to perform joint R and D in energy domain with focus on sustainable development goals. अब अगर मुझे इस लाइन में से एक भी शब्द समझ नहीं आया, कोई बात नहीं, मुझे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स तो मैंने सुना होगा, है ना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल तो आपने सुना होगा, बस इसी को कैच कर लेना है। और क्योंकि कुछ तो मेरे सिलेबस से मैच कर रहा है तो मैं इस न्यूज़ को भी क्लिक करूंगी। क्लिक करने के बाद यहाँ पर नेशनल पावर ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट और पीटीसी इंडिया जो है वो यहाँ पर रिसर्च एंड डेवलपमेंट करने वाली है एनर्जी डोमेन में, यानी एनर्जी सेक्टर में, ताकि जितने भी हमारे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स हैं उनको पूरा किया जा सके। सो, मेरा यहाँ पर काम होना चाहिए कि एक तो मैं यहाँ पर दो पॉइंट्स बनते हैं। सबसे पहले किसी भी टॉपिक में हर एक टॉपिक को ना आपको एक तो प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू तीनों के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ना है, और दूसरी चीज़ जो आपको दिमाग में रखनी है वो ये है कि इस टॉपिक का करंट एस्पेक्ट क्या हो सकता है और इस टॉपिक का स्टैटिक एस्पेक्ट क्या हो, हो सकता है। करंट एस्पेक्ट यहाँ से यहाँ तक है, यहाँ तक है कि कौन किसके साथ कोलैबोरेट कोलैबोरेट कर रहा है किस चीज़ के लिए, राइट right? और इसका स्टैटिक जो एक क्वेश्चन बन सकता है वो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या हैं, किस चीज़ के बारे में बताते हैं, कहाँ से ये डेवलप हुए हैं। अगेन मेरे को क्या करना है, सेम अप्रोच यूज़ करनी है। अगर मुझे नहीं पता तो बेसिकली मेरा करंट तो इसी लाइन से क्लियर हो गया है कि कौन मिलकर क्या कर रहा है, बट मेरे को सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स तो पता ही नहीं है। I do the same process again, मैं फिर से विकीपीडिया पर जाऊंगी, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। तो देखिए पढ़ाई ऐसे ही होती है, मेहनत लगती है, थोड़ा रिसर्च करना पड़ेगा, अदरवाइज आप आपके लिए फिर पेड क्लासेस तो हैं ही, आप वहां पर एनरोल कर सकते हैं अगर मेहनत नहीं करना चाहते या फिर समय नहीं है। ज़रूरी नहीं है मेहनत नहीं करना चाहते, कुछ लोगों के पास एक्चुअली में समय नहीं होता है, कुछ लोग शायद जॉब कर रहे होते हैं, तो उनके लिए हम लोग आपके आपको नोट्स बना के दे देते हैं, राइट। सो आपको क्या करना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स सर्च करने हैं। <clears throat> चलिए कर लेते हैं क्योंकि इंपॉर्टेंट है। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल से बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जा चुके हैं। इसी पेज को बैक करके यहीं पर सर्च कर लेते हैं। एसडीजी गोल्स, एसडीजी ही करती हूँ, एसडीजी कर लिया मैंने, पहला ही रिजल्ट आ गया sustainable development goals. Let's click this. Sustainable development goals. So सबसे पहले तो मैं ये ना ये पढ़ लूँगी, मैं सबसे पहले तो मैं ये टेबल पढ़ूंगी या ये बॉक्स पढ़ूंगी। यहाँ पर इसका मिशन हम पढ़ लेंगे, हो सकता है आपसे एक लाइन में मिशन पूछ लिया जाए। स्टैटिक सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल का मिशन क्या है? A shared blueprint for peace and prosperity for people and planet now and into the future. उसके बाद लोकेशन, इट इज़ ग्लोबल, मैंने बोला है। यूनाइटेड नेशन क्या करता है, संयुक्त राष्ट्र जो है हमारा पीस एंड प्रॉस्पेरिटी के लिए बनाया गया था, ये जो ऑर्गेनाइजेशन है अपने आप में। सो यूनाइटेड नेशन को बनाया गया था लीग ऑफ नेशन खत्म करने के बाद। लीग ऑफ नेशन भी एक ऐसी बॉडी थी जो हमने वर्ल्ड वॉर वर्ल्ड वॉर के बाद बनाई थी, वर्ल्ड वॉर वन के बाद बनाई थी, बट वो पीस मेंटेन नहीं कर पाई और उसका नतीजा था कि द्वितीय विश्व युद्ध हुआ, वर्ल्ड वॉर टू हुआ, तब जाके हमने यूनाइटेड नेशन बनाया। अब यूनाइटेड नेशन ने सभी देशों को ये बोला कि जी ये सत्रह चीज़ें लीजिए आप, ये सत्रह गोल्स हैं जो आपको अपने देशों में फुलफिल करने हैं। उन सत्रह गोल्स में बहुत सारी चीज़ें आती हैं, वो मैं आपको यहाँ पर दिखा देती हूँ। ये यहाँ पर लिस्ट दी हुई है सत्रह। सो यहाँ पर जैसे फॉर एग्जाम्पल एसडीजी वन कहता है नो पॉवर्टी, कि आपके देश में कोई भी गरीब नहीं होना चाहिए या गरीबी नहीं होनी चाहिए। ये आपको अपने देश के लेवल पर मेक श्योर करना है कि इंडिया को मेक श्योर करना है कि इंडिया में कोई भी गरीब ना हो, मालदीव्स को मेक श्योर करना है मालदीव्स में कोई भी गरीब ना हो, इस तरीके से। फिर S D G two three four ऐसे सेवनटीन सत्रह गोल्स हमने दे दिए हैं, सत्रह के सत्रह आपको याद रखने हैं। डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं, डायरेक्टली एग्जामिनर ये पूछता है कि बताइए सैनिटेशन से रिलेटेड कौन सा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल है, या फिर गोल नंबर थर्टीन क्या है, गोल नंबर फोर्टीन क्या है। डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, यू हैव टू रिमेंबर. अगर आपको इस इन सब के जान इन सब से you know ये याद रखने की ट्रिक अगर जाननी है वो भी आप मुझसे सीख सकते हैं। मैंने एक ट्रिक भी बनाई हुई है, बट उसके लिए आपको मेरे साथ रेगुलर सेशंस में, जो कि हम मंडे से शुरू करेंगे, उसमें जुड़ना पड़ेगा और वहाँ पर आप मुझसे पूछ सकते हैं, या फिर मेरे टेलीग्राम पर भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। आई बी शेयरिंग, मैं वहाँ पर आपको बता दूंगी, ठीक है। और ये है किस लिए, यहाँ पर आप देख सकते हैं हाँ जी, यहाँ पर जो है आप देख सकते हैं the 2030 agenda for sustainable development, 2030 तक हमें ये 17 जो गोल्स है वो ख़त्म करने हैं, ख़त्म इन द सेंस पूरे करने हैं, राइट। इसलिए 2030 एजेंडा यहाँ पर लिखा हुआ है। ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि कब तक इंप्लीमेंट करने हैं, कब तक देशों को पूरे करने हैं, 2030 तक करना है। सो यूनाइटेड नेशन, सो ये 2015 में हमारे पास आए थे, यूनाइटेड नेशंस जो है वो लेकर आया था, ये हमने देख ही लिया है। और अलग अलग चीज़ों के बारे में यहाँ पर बात करी गई है, बहुत सारे सोशल और इकोनॉमिक एंगल्स पर, इनफैक्ट क्लाइमेट वाले एंगल पर भी यहाँ पर बात करी गई है। इतना ही पढ़ना है, उससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है, ठीक है। और ज़्यादा सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल के बारे में हमें नहीं जानना है, ठीक है। यहाँ पर तो हर एक गोल को बहुत ज़्यादा डिटेल में बताया गया है, बट इतना डिटेल में नहीं पढ़ना है, सिर्फ गोल का गोल कौन सा है, क्या है, उतना ही याद रह जाए वही काफ़ी ज़्यादा है, ठीक है। चलिए वापस आते हैं। नेक्स्ट है ministry of ports, shipping and waterways, celebrating exemplary role of seafarers in maritime sector. Week long national maritime celebrations begin with the pinning of the first merchant navy flag on PM's lapel. Again मुझे ये बहुत ज़्यादा तो इम्पोर्टेंट नहीं लग रहा है। एक रीज़न ये है कि मेरा ये मैरीटाइम सेक्टर वाले से बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते नहीं हैं, साइंस डिफेंस वाले से बहुत सारे क्वेश्चंस आते नहीं हैं, और यहाँ पर कुछ ऐसा इंपॉर्टेंट हुआ भी नहीं है जो मुझे लग रहा है। मान लो कोई आ, कोई एक्सरसाइज हुई है किसी दो देश के बीच में और वो भी बहुत इंपॉर्टेंट देश है और उस एक्सरसाइज में भी कुछ बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट हुआ है, तो शायद मैं इसको क्लिक करती, अभी के लिए मैं इसको क्लिक नहीं करूंगी। तो I guess आपको ये भी समझ आ गया होगा कि कौन कौन सी न्यूज़ को हमें क्लिक करना है। सेकेंड चीज़, कौन कौन सी मिनिस्ट्रीज पढ़नी है ये आपको अपने सिलेबस पीवाईक्यू से पता चलेगा। तीसरी चीज़, किस चीज़ के नोट्स बनाने हैं और किस चीज़ के नहीं बनाने हैं ये भी जो है आपको पता चल गया है। अगर आपको नोट्स एक ही जगह पर कॉम्प्रिहेंसिव चाहिए तो आप जो है हमारे कोर्सेज में भी एनरोल कर सकते हैं। मैं आपको अपना टेलीग्राम ज़रूर बताना चाहती हूँ, जिससे अगर आपका कोई भी डाउट यहाँ पर रह जाता है वो आप मुझसे पूछ सकते हैं। This is my Telegram. यहाँ पर सी ए चार्टर्ड अकाउंटेंट नहीं है, current affairs है। टेलीग्राम ऐप में टाइप करेंगे तो मेरा टेलीग्राम चैनल आपको मिल जाएगा, ठीक है। It's an open channel, public channel है, आपको मिल जाएगा आसानी से, ठीक है। अब मैं आपको बता देती हूँ जो मैं नोट्स की बात कर रही हूँ वो आपको कहाँ पर मिलेगा। ऑल्सो आपको पता है कि सेकेंड लास्ट डे है हमारा फाइनेंशियल ईयर का, इस फाइनेंशियल ईयर का हमारा सेकेंड लास्ट डे है, तो और हमारे एग्जाम्स भी बहुत पास आ रहे हैं। अब बिल्कुल भी टाइम नहीं है कि हम और किसी चीज़ के बारे में सोचें। We should be clearly and highly focused for our exam. सिर्फ और सिर्फ एग्ज़ाम के बारे में हमें सोचना है और कुछ भी हमें नहीं सोचना है अभी। और उसी चीज़ में हम आपको गाइडेंस और अफोर्डेबिलिटी, ये दो चीज़ प्रोवाइड कर रहे हैं। गाइडेंस हम अपनी क्लासेस के थ्रू प्रोवाइड कर रहे हैं, अफोर्डेबिलिटी के लिए मैं अभी आपको बता देती हूँ। देखिए, बैंक महापैक प्लस सबसे अफोर्डेबल जो है यहाँ पर कोर्सेज Adda247 प्रोवाइड करता है, जहाँ आपको करना है Adda247 का ऐप डाउनलोड, Regulatory Bodies पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको बैंक महापैक प्लस दिखेगा, इस पे क्लिक कर दीजिएगा। <clears throat> इसमें क्या क्या होता है वो आपको यहाँ पर सब मेंशन होता है। इतनी लाइव क्लासेस मिलेंगी, टेस्ट सीरीज है, ई बुक्स है, RBI, NABARD, SEBI, मेरा बिगर पिक्चर प्लस, ये सारी चीज़ें आपको इसी पैक में इन्वॉल्व हैं। यहाँ से आप अपनी वैलिडिटी सेलेक्ट कर सकते हैं और अभी आपको मिल रहा है 80% डिस्काउंट और डबल वैलिडिटी। डबल वैलिडिटी का मतलब है सेम पैसे में you know double months के लिए आप कर सकते हैं कि अगर मान लो दो हज़ार रुपये में छः महीने के लिए कुछ मिल रहा था तो उसी दो हज़ार रुपये में अब बारह महीने के लिए आपको वो चीज़ मिलेगी, ठीक है। आप यहाँ से मान लो बारह महीने की वैलिडिटी आपको सेलेक्ट करनी है तो वो भी आप सेलेक्ट करके और यहाँ पर बाय नाउ पर क्लिक कीजिएगा। एक कोड ज़रूर याद रखिएगा जिससे आप ये सारा मैक्सिमम डिस्काउंट अवेल कर सकते हैं। कोड है वाई सिक्स सेवन फोर। जैसे ही आप ये अप्लाई करेंगे यहाँ पर आपको मैक्सिमम डिस्काउंट दिस फोर वन नाइन फोर, आप बिलीव नहीं करेंगे ये सत्रह एग्जाम्स की कॉस्ट है, seventeen exams plus test series plus e books plus मेरा बिगर पिक्चर प्लस का जो एक कोर्स है current affairs का, जहां पर PIB के नोट्स आपको प्रोवाइड करवाती हूं मैं मंथली मैगजीन के थ्रू, आरबीआई सर्कुलर्स प्रोवाइड करवाती हूं, गवर्नमेंट स्कीम की एक मंथली मैगजीन प्रोवाइड करवाती हूं, सारी चीज़ें प्रॉपर नोट्स आपको इसी कॉस्ट में मिलेगा। seventeen exams for twelve months, I don't think ये मतलब इससे अच्छा ऑफर आपको मिल सकता है, तो इसमें आप ज़रूर एनरोल कीजिएगा। एंड let us begin, अपनी तैयारी शुरू करते हैं। अगर कोई भी डाउट हो, अगेन मैं रिपीट कर रही हूँ, कोई भी डाउट हो आप मुझसे पूछ लीजिए। और एक और अमेजिंग सरप्राइज देना चाहती हूँ, सिक्स थर्टी में और रितिका मैम जो है यहाँ पर एक पॉडकास्ट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं सारे ही आरबीआई ग्रेड बी स्टूडेंट्स के लिए। तो अगर आपका कोई भी डाउट है आप वहाँ पर भी जो है हमसे पूछ सकते हैं। एंड uh, ये हमारा पहला पॉडकास्ट होगा, थोड़ा अलग एक्सपीरियंस होगा, थोड़ा अलग तरीके से ऑर्गेनाइज करेंगे, काफ़ी uh, जो है इसमें चर्चाएं होने वाली हैं बहुत सारी चीज़ों पे, तो that is it is going to be really really interesting. I am very excited for it. Let's see. चलिए, thank you so much everyone, I will see you then. Yes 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 yes, अगर आपके पास uh, uh, गोविंदा, अगर आपके पास ये है बैंक महापैक प्लस, तो इसी में आपको phase one, phase two, in fact interview तक का गाइडेंस मिलेगा। फेज वन, फेज टू और इंटरव्यू तक का गाइडेंस है आपका इसमें, ठीक है, सफिशिएंट है, हंड्रेड परसेंट सफिशिएंट है। और अगर आपको कल को किसी और एग्जाम का देने का भी मन किया तो इसमें सत्रह एग्जाम्स कवर्ड हैं, सो आप वो भी इसी में आपको जो है क्लासेस आपकी मिल जाएंगी। और ऐसा नहीं है जैसे स्पेशली current affairs की क्लासेस हैं, ऐसा नहीं है कि पुराने आपको कोर्सेज मिलेंगे, नहीं, जो मैं डेली डेली क्लासेस ले रही हूँ ना, वो सारी क्लासेस बैंक महापैक प्लस में जो है अटैच कर दी जाती हैं, तो एकदम फ्रेश कोर्सेज आपको मिलते हैं, सारी चीज़ों की रिकॉर्डिंग्स भी मिलती हैं, ताकि इनकेस अगर आप लाइव कभी ना ले पाओ तो रिकॉर्डिंग आप अटेंड कर लें, ठीक है। चलिए जी, तो आज के लिए इतना ही। Thank you so much everyone. अब मैं मिलती हूँ आपको कल, और कल भी एक बहुत ही बेहतरीन टॉपिक है कि आपको करंट अफेयर के नोट्स नहीं बनाने। You will be shocked to know कि करंट अफेयर के नोट्स नहीं बनाने, हाँ जी नहीं बनाने, तो क्या सोल्यूशन है नोट्स का, वो आपको छः बजे इसी टाइम पर इसी चैनल पर मैं सेशन लेकर आऊंगी। Do watch that as well. And अभी थोड़ी देर बाद हमें पॉडकास्ट में भी ज्वाइन कीजिएगा। Thank you so much everyone. Have.